नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मैं हूं डॉक्टर रमनदीप। आज हम बात कर रहे हैं diabetes की complications के बारे में। अक्सर लोगों के दिमाग में ये शंका रहती है कि diabetes की complications कब और कितने टाइम के बाद अपीयर होती हैं। तो दोस्तों आज हम इसी को क्लियर करेंगे और आपकी शंकाओं और डाउट्स को क्लियर करेंगे और इसके बाद हम इससे बचने के उपायों के बारे में भी बात करेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिए और साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को भी शेयर कीजिए। दोस्तों diabetes की complications को जानने के लिए हम आज की वीडियो को चार क्वेश्चंस के माध्यम से समझेंगे। पहला क्वेश्चन आपके मन में आता होगा कि diabetes की complications क्या होती हैं। दोस्तों जो diabetic की complications हैं जो क्लासिक रूप से कही गई हैं वो है नर्व पेन, साथ ही साथ किडनीज का कम काम करना और ब्लाइंडनेस। ये सब complications हैं जो क्लासिक रूप से diabetes के रोगियों में देखने को मिलती हैं। और इसके साथ एसोसिएटेड प्रॉब्लम्स जो कि लॉन्ग टर्म में पेशेंट्स को फेस करनी पड़ती हैं वो है हार्ट अटैक, स्ट्रोक यानी कि दिमाग की नस का फटना, और इसके साथ ही साथ गैंग्रीन। गैंग्रीन वो प्रॉब्लम होती है जिसमें हमारी बॉडी के किसी पार्ट में ऑक्सीजन ब्लड सप्लाई कम होती है, क्योंकि diabetes जो है वो हमारी ब्लड सप्लाईज को ही डिस्ट्रक्ट करती हैं, जिसके कारण वहाँ पे ब्लड सप्लाई कम हो जाती है या फिर बिल्कुल बंद हो जाती है। उसके कारण वो हमारा शरीर का भाग या तो मर जाता है या फिर काला पड़ जाता है। इस कंडीशन को हम गैंग्रीन कहते हैं। और गैंग्रीन की कंडीशन जो है उसका जो एंड है वो एम्पुटेशन ही है, यानी कि हमें उस शरीर के पार्ट को काट कर बाहर निकालना पड़ता है जिससे कि रोगी की जान बचाई जा सके। पर डॉक्टर्स इन सब complications को कुछ रूटीन के नामों से बताते हैं आपको। उनमें से आँखों की जो प्रॉब्लम है उसको हम diabetic रेटिनोपैथी कहते हैं, और उसके बाद अगर किडनीज की प्रॉब्लम की बात की जाए तो उसको diabetic nephropathy, और साथ ही साथ अगर nerve pains की बात की जाए तो उसको हम diabetic न्यूरोपैथी कहते हैं। अगर दूसरे क्वेश्चन की बात की जाए तो वो है कि ऐसा कौन सा कारण होता है जिसके कारण diabetes की complications आती हैं। दोस्तों जब बहुत ही लंबे टाइम के लिए हमारी बॉडी में blood sugar level high level पे रहता है तो इस high level blood sugar level के कारण ये हमारी ब्लड वेसल्स पे असर करता है। ये उसको या तो फिर नष्ट करने लगता है या फिर ब्लड वेसल्स की सप्लाई कम हो जाती है, जिसके कारण हमारी बॉडी के अन्य पार्ट्स पर इसका असर पड़ने लगता है। ये अगर एक उदाहरण से समझें तो अगर ये diabetes के कारण हमारी हार्ट्स की वेसल्स पे असर पड़े तो वहाँ पे हार्ट को ब्लड सप्लाई कम होने लगती है, जिसके कारण वहाँ पे हार्ट अटैक का खतरा बन जाता है। एक कंडीशन जिसको कहते हैं एथेरोस्क्लेरोसिस, यानी कि हमारे हार्ट की जो ब्लड सप्लाई करने वाली खून की नाड़ियाँ हैं उसमें जो कोलेस्ट्रॉल का जमना होता है उसको हम एथेरोस्क्लेरोसिस कह देते हैं। उस कंडीशन को जो जो स्पीड होती है वो कंडीशन बनने की स्पीड जो है diabetes में ज़्यादा होती है, इसीलिए डायबिटिक पेशेंट्स में हार्ट की डिजीजेज ज़्यादा होती हैं और साथ ही साथ ब्लड प्रेशर और हार्ट अटैक के चांसेस भी ज़्यादा ही होते हैं। इसके साथ साथ अगर बात की जाए Nerve pains की, वो वही वहाँ पे भी वही सेम कंडीशन लगती है। जो हमारी नर्व सप्लाई होती है उनको हमारी ब्लड वेसल्स जो हैं वहाँ पे खून अच्छी तरह से नहीं पहुँचा सकते, जिसके कारण नर्व्स की जो एंडिंग्स हैं वो डेड होने लगती हैं, या फिर पेशेंट्स को वहाँ पे टिंगलिंग सेंसेशन या फिर कुछ चींटियाँ चलती सी महसूस होती हैं। इसको हम डायबिटिक न्यूरोपैथी कहते हैं और ये कंडीशन भी ज़्यादा टाइम तक हमारे ब्लड शुगर लेवल के हाई रहने के कारण होती है। तीसरा क्वेश्चन जो आप लोगों के दिमाग में अक्सर आता रहता है कि जब diabetes की complications हैं उनमें से सबसे पहली कॉम्प्लिकेशन कौन सी आती है। दोस्तों, ज़्यादातर सबसे पहली कॉम्प्लिकेशन जो है वो डायबिटिक न्यूरोपैथी की ही आती है, क्योंकि हमारी ब्लड वेसल्स जो हैं वो नर्व सप्लाई को अपना ब्लड सप्लाई करना कम कर देती हैं, जिसके कारण नर्व्स में पेन्स होती हैं और ज़्यादातर पेशेंट्स जो हैं उनकी टांगों में और पैरों में जो है वो नंबनेस यानी कि कुछ भी हाथ लगाने का फील ना होना और सेंसेशन लॉस, ऐसी कंडीशंस उनको फेस करनी पड़ती हैं। दोस्तों, कई बार तो ऐसी कंडीशंस भी आती हैं जिसमें पेशेंट के जूते या चप्पल उसको उत, जब उसके चलते टाइम पैर से निकल जाने के पर भी उसको पता नहीं चलता। इन सब complications के बाद जो कंडीशन सामने आती है वो होती है डायबिटिक फुट, जो कि बहुत ही ज़्यादा गंभीर प्रॉब्लम है। डायबिटिक फुट ऐसी कंडीशन है जब हमारी बॉडी में, हमारे पैरों में जो कोई जख्म होता है और वो हील ना हो और HIGH BLOOD SUGAR लेवल के कारण वो जख्म क्रॉनिक बन जाए, यानी लंबे समय तक बना रहे, तो उस कंडीशन को हम डायबिटिक फुट कह देते हैं। दोस्तों, इसके लिए हम मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा और आपको अवेयर करूंगा कि अपने पैरों का देखभाल कैसे करनी है और साथ ही साथ किन बातों का ध्यान रखना है कि आपके जो पैरों के जख्म हैं वो ज़्यादा जल्दी से ठीक हो जाएँ और ये ख़राब ना हो। अब चौथे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, तो इसके बारे में बात करते हैं कि लोग ये अक्सर पूछते हैं कि डायबिटिक की कॉम्प्लिकेशन कितने सालों में अपीयर होने लगती है। दोस्तों, ये सब कुछ आपके HIGH BLOOD SUGAR लेवल पे डिपेंड करता है। अगर आपका ब्लड शुगर लेवल 8.5 HbA1c level आपका डिरेंज हो, जो 8 या 8.5 से ज़्यादा टाइम तक रहे, बढ़ जाए, तो diabetes की कॉम्प्लिकेशन उतनी ही जल्दी आएंगी।
दोस्तों, जो HIGH BLOOD SUGAR लेवल होता है वो अगर 8 से 10 साल तक लगातार बना रहे तो फिर डायबिटिक फुट और साथ ही साथ renal failure यानी कि किडनी डैमेज और ये जो रेटिनोपैथी प्रॉब्लम्स हैं वो अक्सर देखने को मिलती हैं। पर इसका मतलब ये नहीं है कि आप इसको कंट्रोल नहीं कर सकते। Diabetes की कॉम्प्लिकेशन से डरने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, मैं आगे आप जाकर आपको बताऊंगा diabetes एक रिवर्सिबल Disease है, हम इसको रिवर्स कर सकते हैं और इसको रिवर्स करने के तरीके भी बताऊंगा जिससे आप अपनी diabetes को ठीक कर सकते हैं और अपनी दवाइयों से मुक्ति पा सकते हैं। तो फिर इन आगे तक हमारे साथ बने रहें और हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए, जिससे कि हमें आप, आपको ऐसी ही नई वीडियो बनाने के लिए प्रोत्साहन मिलता रहता है। धन्यवाद।